Hello doston, अगर आप बढ़ी हुई मोटापे से परेशान हैं, बढ़ा हुआ पेट से या थाइज पर चढ़ा हुआ चर्बी से परेशान हैं, आपने बहुत सारे कोशिश भी कर लिए हैं, बहुत सारे एक्सरसाइज किए, डाइट किए, फिर भी आपका वज़न कम नहीं हो रहा है, आपका मोटापा कम होने का नाम नहीं ले रहा है, तो ये वीडियो देखकर आपका वज़न सिर्फ सात दिन में ही पाँच किलो घटने वाला है। बस आपको जो मैं नुस्खा बताने वाली हूँ उसे करना है। इस नुस्खे से मैंने खुद अपना वज़न सिर्फ सात दिन में ही पाँच किलो घटाया है। इससे बहुत तेज़ी से फैट बर्न होता है। ये नुस्खा आजमाया हुआ है और सौ परसेंट कारगर है। जो भी मैं आप लोगों को जानकारी देती हूँ दोस्तों, आजमाया हुआ होता है, तो इसे आप ट्राई करें, आपका मोटापा भी ज़रूर कम होगा। इस नुस्खे से अगर आपको भी फ़ायदा होता है, आपका भी फैट बर्न होता है, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा नए वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। इस नुस्खे में आपको एक detox water तैयार करना है, जिसके लिए आपको karela और एक नींबू का ज़रूरत पड़ेगा। तेज़ी से वज़न को कम करने के लिए आपको यह जानना बहुत ज़रूरी है कि इस detox water को आपको कब लेना है और किस तरीके से लेना है। दोस्तों, karela और नींबू हमारे हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इससे बना हुआ detox water हमारे शरीर में जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं, जितने भी विषैले तत्व जमा हुए होते हैं, उसे शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। साथ में ही हमारे शरीर में जितने भी चर्बी जमा हुए होते हैं उसे भी बाहर निकाल देता है। ये detox water एक्स्ट्रा कैलोरी को तेज़ी से बर्न करने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप एक karela ले लीजिए। karela को अच्छी तरीके से आप पानी से धो लीजिए, वॉश कर लीजिए। उसके बाद आधा karela को आप इस तरीके से स्लाइस में गोल गोल कट कर लीजिए। आप चाहें तो यहाँ पर karela को कद्दूकस भी कर सकते हैं, कद्दूकस करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं इस ड्रिंक के लिए। तो यहाँ पर मैंने आधा karela को कट कर लिया, आधा जो बाकी karela है इसको आप रख दीजिए, दूसरे दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। ये detox water दोस्तों आपको कई तरह की बीमारियों को होने से भी आपको बचाएगा। तो आपको नींबू को भी इस तरीके से कट कर लेना है। अब आपको लेना है शीशा का ग्लास। ग्लास के जगह पर आप बोतल भी ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में इस वाटर को बनाना चाहते हैं तो आप बोतल ले लीजिए, उसमें पानी ज़्यादा आएगा। अब क्या करना है, आपको ग्लास में जो कट करके karela रखे हैं उसमें डाल देना है और नींबू को भी निचोड़ देना है। पूरा एक नींबू को आपको इसमें निचोड़ देना है। नींबू निचोड़ने के बाद आपको इसमें क्या करना है, एकदम गर्म किया हुआ पानी, जिस पानी से भाप निकलने लगता है उस तरीके से आप गर्म करिए। आप देख पा रहे होंगे इस पानी में भाप निकल रहा है, तो इसी तरीके से आपको पानी को गर्म कर लेना है और इस ग्लास में या बोतल लिए हैं तो बोतल में आपको भर लेना है, डाल देना है। अब इस पानी को आपको ढक करके रात भर के लिए रख देना है। ये आप रात में करें और रात भर के लिए आप सोने से पहले करें और रात भर के लिए इसे आप ढक कर रख दीजिए।
सुबह में जब आप जगेंगे दोस्तों तो सबसे पहले आप फ्रेश हो लीजिए। फ्रेश होने के बाद आपको क्या करना है, इस पानी को दोबारा से आपको गर्म करना है। पीने लायक आप इस पानी को गर्म कर लीजिए। जितना गर्म आप पानी पी सके उतना इसे गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद आपको इस पानी से karela को बाहर निकाल लेना है। पानी को छान लीजिए और फ्रेश होने के बाद खाली पेट ही इस detox water को आपको पी लेना है। हल्का सा गर्म ही रखें ताकि इसे आप सिप सिप करके पी सकें। दोस्तों ये जो detox water है आपको कई तरह से आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। जिन लोगों को डायबिटीज हो जाता है, शुगर की बीमारी हो जाती है और उनको मोटापा होता है, वज़न बढ़ा हुआ होता है, तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि वज़न कैसे कम करें। तो डायबिटीज़ वाले जो पेशेंट है वो इस detox water का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे उनका जो डायबिटीज़ लेवल है वो भी सही रहेगा, शुगर भी कम हो जाएगा। ये detox water आपके ब्लड को भी साफ़ करता है, आपके नस को भी साफ़ करता है, आपके नस में जो भी ब्लॉकेज होता है उसको भी साफ़ करने में ये बहुत ज़्यादा काम करता है। तो कोई भी हार्ट का बीमारी होने से भी आप बच सकते हैं, कोलेस्ट्रॉल को भी ये कम रखता है। मेरा जब वज़न बढ़ा हुआ था तो मैंने पहले नींबू पानी पीना शुरू किया था वज़न कम करने के लिए, लेकिन उससे थोड़ा धीरे धीरे वज़न कम हो रहा था, लेकिन कम हो रहा था। फिर मुझे किसी ने बताया कि आप नींबू पानी में karela डालकर detox water तैयार करिए और उसको पीजिए, आपका वज़न बहुत तेज़ी से कम होगा। तब मैंने karela डालकर detox water तैयार किया नींबू के साथ और इसे पीना शुरू किया। दोस्तों आपको यकीन नहीं होगा, आप जब इसे करेंगे ना तो आपको मेरे बातों पर यकीन हो जाएगा। मैंने केवल सात आठ दिन ही पिया था और मेरा वज़न करीब करीब साढ़े चार पाँच किलो कम हो गया था। तब जाकर मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने इसे रेगुलर पीना शुरू किया और मेरा वज़न एकदम सही हो गया, कम हो गया। इसलिए मैं आप लोगों को भी ये शेयर कर रही हूँ, आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, आपको भी ज़रूर फ़ायदा होगा। तो रोज़ सुबह फ्रेश होने के बाद आपको खाली पेट इस detox water को पीना है। आप चाहें तो रोज़ दो टाइम भी पी सकते हैं, सुबह में पीजिए और रात में भी पी सकते हैं। जब इवनिंग में थोड़ा सा खाली पेट होता है उस टाइम इसे आप ले सकते हैं। तो सुबह में जब आप इस karela को पानी से बाहर निकालते हैं, पानी को छानते हैं, तो इसी karela को आप फिर से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप दूसरे गिलास में इसे डाल दीजिए और उसमें गर्म पानी करके डाल दीजिए और एक नींबू फिर से निचोड़ लीजिए। शाम तक आपका detox water फिर तैयार हो जाएगा और शाम को आप फिर से दोबारा इसे गर्म करके छान कर आप शाम को इवनिंग में पी सकते हैं। दोस्तों वाकई में आपको अपना वजन कम करना है, मोटापा कम करना है तो अपने मन में आपको प्रण ले लेना है और इस detox water को लेने के साथ ही आपको खास ध्यान रखना है। ज़्यादा तेल वाला खाना से और मीठा से आपको परहेज रखना है। गरिष्ठ खाना को आप अवॉइड करिए।
और आपको ज़्यादा खाना खाने से भी बचना है, ओवर ईटिंग से बचना है। आपके खाने का जो भी डोज है उसका आप चार भाग करें, चार भाग में से आपको तीन भाग ही खाना है, एक भाग नहीं खाना है। अगर आपका रोटी का डोज चार है तो आप तीन खाया करिए, एक छोड़ दीजिए। इसी तरीके से आप सारे खाने को आप थोड़ा-थोड़ा कम करके खाइए। सारा खाना आपको खाना है, केवल ज़्यादा तेल नहीं खाना है और मीठा नहीं खाना है। अगर आप ये सोचते हैं कि केवल Weight loss drink से या एक्सरसाइज से आप Weight loss कर सकते हैं, अपना मोटापा कम कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल भी गलत है। आपको Weight loss drink के साथ या एक्सरसाइज के साथ अपने डाइट पर भी ध्यान रखना है, अपने खाने पीने के चीज़ों पर भी ध्यान रखना है, परहेज रखना है, तब जाकर आपका Weight loss जल्दी होगा, आपका मोटापा कम होगा। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी, थोड़ा भी हेल्पफुल लगा होगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और इस ड्रिंक को लेने से आपको कितना फ़ायदा हुआ हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि जो भी मैं आप लोगों को जानकारी देती हूँ दोस्तों आजमाया हुआ होता है। तो चैनल पर नए हैं या इसी तरीके की और जानकारी के लिए, Health tips के लिए, Beauty tips के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं अपने चैनल पर वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।